सब्सक्राइब करे टेक्निकल सूरज को और जबाए बैल आइकन और पाए हमारी लेटिस टेक्नोलोजी से रिलेटिड वीडियो सबसे पहले फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको बताने वालों प्लेश्टूर की एक ऐसे सीक्रेट ऑप्षिन के बारे में जिसके बारे में शायद आपने अभी तक नहीं सुना होगा नहीं जाना होगा अगर आपको इसके बारे में पता होगा तो आपने अभी तक इसको यूज नहीं किया होगा अब दोस्तों ये secret setting क्या है आप इसको कैसे धुड़नेंगे और आप इसको कैसे apply करने वाले है सब पर चलेगे इस वीडियो में तो चली शुरू करते हैं तो नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है सूरज कमार और आप देख रहे हैं technical सूरज friends सबसे पहले मैं आपको setting तक पहुचाऊंगा उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि यह जो एक्षिल में setting है यह क्या काम करती है इस को किसलिए बनाया गया था तो चली जानते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है आपको जो अपने mobile का प्ले स्टोर होता है simple open करें open करने के बाद यहां पर आपको बहुत सार अप्शन देखने को मिलेंगे तो आपको स्क्रोल डाउन करना और यहां पर इसकी सबसेद पहली setting होगी वह है parental controls तो simple इसके बाद यहां पर हमारी setting है यह आपको कुछ इस परकार देखने को मिल जाएगी दोस्कों बात करते हैं कि यह जो setting है क्या काम करती है इसको किस लिए बनाए गया है अब फ्रेंट जैसे कि आप जानते है कि गूगल प्लेश्टोर पे आई दिल लाखों अप्लिकेशन बनती और अप्लोड भी होती है और यहां पर आपक अप्लिकेशन को डाउनलूड ना करने में यानि अगर यह setting on होगी तो वह जो application होती है वह उसको देखने को मिलेगा ही नहीं तो अब से लिए बात करते हैं कैसे काम करता है तो मैं आपको दिखाता हूं तो दूस्तों यहां पर आपको जोई आपको यह प्रेंट जो हमारे setting देख रही है सिंपल इस पर क्लिक करें क्लिक करनेगा तो यहां पर आपको रेटेट देखने को मिल जाएंगी जिसमें 3 प्लस है 7 प्लस है 12 प्लस है 16 प्लस है 18 प्लस है तो अब आप क्या कर सकते हैं आपका भाई आपकी बहन या आपको कोई भी ऐसा छोटा बच जाएगी अब क्या होगा इसके अंदर गूगल प्लेश्टोर के अंदर जितने भी अप्लिकेशन होंगी वह एक 12 साल तक के बच्चे के लिए दिखाई जाएगी यानि 18 प्लस और जितने भी अप्लिकेशन होगी वह यहां शोट नहीं करेगा तो दोस्तों आज की वीडियो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर उसके बाद बैल एकन दबाओ तो चले दोस्तों मिलते हैं कली सब्सक्राइब और सलामत रहें